नवादा चिले के सिकंदर पूर गाउं में साप काटने से एक गर्वती महिला की मौत हो गई मौत के बाद मृतक के परिजनों में कोहरा मच गया आपको बता दे कि महिला पांच मा के गर्वती बताई जा रही है वही इस घटना से तीन बच्चियों की सिर से मा का साया उठ गया बताया जा रहा है कि विपिन मिस्तरी की पतनी एक कमरे से गोईथा निकाल रही थी तभी एक जहरीले सापने उसे काट लिया आननफानन में परिजोनों दोरा महिला को सदर अस्पताल में भरती कराया गया जहां चिकस्तों ने उसे मृत गोशित कर दिया जिसके बाद पुलिस ने शव को अपने कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया आपको बता दे कि महिला की तीन बेटिया है पती दूसरे प्रदेस में प्राइवेट जॉब करता है घटना के बाद 9 वर्सी अम्रिता कुमारी, 7 वर्सी अनुस्का कुमारी एवं 5 वर्सी अनुखी कुमारी की सिर से मा की ममता छिन गई वही लोगों का कहना है कि पती तो सब दिन बाहर में कमा रहे हैं, मैला के उपर ही बच्चियों को पालने एवं तयार कर स्कूल भेजने की जिम्मेदारी थी, हर कोई को या चिंता सता रही है कि तीनों बच्चियों का लालन पालन कैसे होगा, वहीं तीनों बेटियां अपनी म मा के शब से लिपट कर उसे उठाने का प्रयास कर रही थी, तीनों को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर में मा को क्या हो गया, इस द्रस को देखकर हर किसी की आखों से आसू थमने का नाम नहीं ले रहा, वहीं पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लि